दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं बिना मावा बिना चाशनी एक ऐसे मिठाई की रेसिपी जिसे आप सिर्फ आधे कप सूजी से झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बाजार में मिलने वाले rasmalai जैसे एकदम सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले बनते हैं, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले गैस पर पैन या कढ़ाई रखेंगे, इसमें डालेंगे एक कप पानी। पानी हल्का गर्म हो जाने पर इसमें एक छोटा चम्मच घी डालेंगे और इसे मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट हो चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे सूजी। यहाँ पर हमने आधा कप सूजी ली है। इसके लिए कोई कप या कटोरी सेट कर लीजिएगा, उसी से सूजी और पानी को नाप कर लीजिएगा। इस टाइम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इनको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तब तक पकाएंगे जब तक कि ये डो जैसा ना हो जाए। सूजी बहुत जल्दी पक जाती है, दो मिनट ही हुए हैं और देखिए ये थिक होती जा रही है। तो इसे हम थोड़ी देर और पका लेंगे। दो मिनट हमने इनको और पकाया है और देखिए ये पैन छोड़ने लगा है और ये डो जैसा हो गया है। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे और इनको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। तो अभी हम इनको कवर कर देते हैं जिससे ये ऊपर से ड्राई ना हो। अब मैंने फिर से गैस पर कढ़ाई रखी है, इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे। साथ ही हम इसमें तीन कप फुल क्रीम दूध डाल रहे हैं। गैस का फ्लेम मीडियम और हाई के बीच में रखेंगे और इसमें एक उबाल आने का वेट करेंगे। और देखिए जैसे ही दूध में उबाल आ जाए तो हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इनको उबलने के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में चला लीजिएगा जिससे दूध तली में लगे नहीं और किनारों पर जो मलाई जम जाती है ना उनको स्क्रैप करते हुए मिला लीजिएगा। दूध को हमें ज्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस इतना ही पकाना है जिससे तीन कप दूध है ना तो ये ढाई कप रह जाए। इधर सूजी भी हल्की ठंडी हो गई है, इनको पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है। जब ये हल्की गुनगुनी रहे तभी हमें इनको मल लेना है। जैसे हम आटा गूंथते हैं ना उसी तरह से हमें इनको मलकर चिकना कर लेना है जिससे कि इनमें गुठलियां ना रहें। और देखिए दो से तीन मिनट तक हमने इनको मलकर चिकना कर ली है। ये बिल्कुल डो जैसा हो गया है। तो अब डो से थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेंगे, इसे हाथ में लेकर चिकना करेंगे और इस तरह से छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। डो हल्का गर्म रहे तभी आप इनके बॉल्स बना लीजिएगा तो ये फटेंगे नहीं, एकदम चिकने चिकने बनेंगे। क्रैक्स आ रहे हो तो समझिए डो थोड़ा हार्ड है, तो इसमें एक या दो चम्मच पानी डालकर चिकना कर लीजिएगा और डो गीला हो रहा हो तो एक चम्मच मैदा डालकर मिला लीजिएगा। मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है।
और देखिए, इस तरह से हमने सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर लिया है। और देखिए, आधे कप सूजी में लगभग 50 से 60 बॉल बनकर तैयार हुए हैं। बहुत सस्ते में बहुत अच्छी मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। तो अभी हम इसे ढक देते हैं ताकि ऊपर से ये ड्राई ना हो। इधर दूध भी रिड्यूस हो गया है, तो इसमें मैं एक पिंच येलो फ़ूड कलर डाल रही हूँ। इससे rasmalai का कलर अच्छा आता है। फ़ूड कलर की जगह आप केसर डाल सकते हैं। इनको दूध में हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें चीनी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप चीनी ली है। मीठा आप अपने हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फ्लेवर के लिए एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे। थोड़े से मैं इसमें पिस्ता और बादाम की कतरन डाल रही हूँ। इनको दूध में बढ़िया से मिक्स करेंगे और इनको एक मिनट तक पका लेंगे, जिससे चीनी घुल जाए। और ये लीजिए, हमारा दूध का मिक्सचर तैयार हो गया है। अभी आपको ये पतला लग रहा होगा, लेकिन जब हम इसमें सूजी के बॉल्स डालेंगे ना, तो ये दूध थोड़ा गाढ़ा हो जाता है। तो इससे ज्यादा दूध को गाढ़ा नहीं करना है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इनको ढक कर साइड में रख देंगे। इधर मैंने पैन में दो बड़े चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दी थी। तेल गर्म हो गया है, तो इसमें हम ये सूजी के बॉल्स डाल देंगे। यहाँ पर हमें तेल मीडियम गर्म रखना है और मीडियम आंच पर ही हमें इन बॉल्स को फ्राई करना है। तो डालने के बाद पैन को हल्का सा हिला लीजिएगा, जिससे ये तली में चिपके नहीं, और इनको हल्के हाथों से उलटते पलटते हुए फ्राई करिएगा, जिससे कि ये एक बराबर सिकें। और दोस्तों, मैंने सूजी को पानी में पका कर ली है, तो इनका कलर रसगुल्ले जैसा सफेद रहता है। दूध में पका कर लेंगे तो इनका कलर gulab jamun जैसा लाल हो जाता है। rasmalai बना रहे हैं तो सूजी को पानी में पका कर ही लीजिएगा, मिठाई बहुत अच्छी बनेगी। और देखिए, इनको फ्राई करते हुए पाँच से छह मिनट हुए हैं, ये थोड़े फूल भी गए हैं और इनका कलर हल्का चेंज हो गया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी बचे बॉल्स को भी फ्राई कर लेंगे और इनको गरम-गरम rasmalai के दूध में डाल देंगे। और देखिए, अभी से ये दूध के ऊपर तैरने लगी है, मतलब rasmalai बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। तो इनको हम आधे घंटे के लिए कवर कर लेते हैं। और आधे घंटे बाद देखिए, ये बॉल्स दूध अच्छे से एब्जॉर्ब कर ली है और ये फूलकर साइज में थोड़ी बड़ी भी हो गई हैं। ये sujikirasmalai एकदम सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाले बनते हैं, बाजार की rasmalai से कम नहीं लगते। फ्रीज में हफ्ते दस दिन स्टोर कर सकते हैं और जब कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इन्हें ठंडा ठंडा सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप भी एक बार जरूर से ट्राई करें और रेसिपी जरा भी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।